नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सब लोगों का Rpsc exams YouTube channel पर। साथियों, रीट के जो एसएसटी के बच्चे हैं उनके लिए और साइंस वालों के लिए भी ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि उनके भी अभी जीके जुड़ने वाला है। तो साथियों, राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की पुस्तकें पढ़ना कितना ज़रूरी है और 2018 रीट में कितने प्रश्न पूछे गए, प्रत्येक प्रश्न का विश्लेषण हम लोग करेंगे और कहाँ से वो प्रश्न आया, किस पुस्तक से आया, कौन सी क्लास से आया और पृष्ठ संख्या क्या है, ये भी मैं आपको बताऊंगा। और इसमें आज की इस वीडियो में अपन कक्षा छः और सात दोनों में के बुक से पूछे गए प्रश्नों को ही डिस्कस करेंगे केवल, ठीक है। बाकी सारे जो प्रश्न हैं उनको बाद में डिस्कस करेंगे। तो राजस्थान बोर्ड की बुक्स कितनी इंपॉर्टेंट हैं ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है आपके लिए जानना। और इसका सबसे बड़ा एग्जाम्पल मैं आपको दिखाता हूँ कि दो हज़ार अठारह में रीट की जो दो हज़ार अठारह में परीक्षा हुई थी उसमें साथ ही आप जानते हो कि एसएसटी के साठ प्रश्न टोटल आते हैं, उसमें से दस तो आपके टीचिंग मेथड्स के होते हैं, तो पचास प्रश्न आपके हो गए एसएसटी के। पचास में से आठ प्रश्न तो कक्षा छः की किताब से आए थे। और इसके बारे में डिटेल से बात भी करेंगे। देखिए मैं आपको दिखाऊंगा कहाँ से क्या आए हैं, लेकिन पहले बता देता हूँ। सातवीं से छः प्रश्न आए थे, आठवीं से बारह, कक्षा नौ से छः प्रश्न, कक्षा दस की पुस्तक से सात प्रश्न और कक्षा ग्यारह व बारह में से ग्यारह प्रश्न, इस प्रकार से टोटल कुल मिलाकर के पचास प्रश्न। कक्षा छः से लेकर दस तक उनचालीस प्रश्न और ग्यारहवीं और बारहवीं से कुल मिलाकर के ग्यारह प्रश्न साथियों आए थे। साथियों ये जो मैटर तैयार किया गया है किसके द्वारा तैयार किया गया है ये भी आपको मैं बताना चाहूँगा। हमारे साथ मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ कि स्कूल में सुशील कुमार जी मीणा जो पहले वन रक्षक में सेलेक्ट हुए, उसके बाद थर्ड ग्रेड लगे वो, उसके बाद सेकंड ग्रेड वो लगे और अभी वो फर्स्ट ग्रेड में लेक्चरर हिस्ट्री से लग गए हैं। तो उनके द्वारा ये तैयार किया गया मैटर है, बहुत ज़बरदस्त मैटर है बोर्ड की बुक से। और साथियों देखिए पहला अपना प्रश्न क्या था कि एशिया की सबसे लंबी नदी है। यहाँ पे ऑप्शन देखिए हांग हो है, यांगतीसी है, मेकांग है, मेकांग है या लीना है। ये जो प्रश्न उठा है ये कक्षा छः की सामाजिक विज्ञान की किताब के पाठ नंबर छः से, जिसका नाम है महाद्वीप और महासागर, की पृष्ठ संख्या तियालीस से लिया गया है। अब साथियों ये कौन सी पुस्तक से लिए गए, अभी फिलहाल जो राजस्थान बोर्ड में एनसीईआरटी की बुक्स चल रही है उनकी बात मैं नहीं कर रहा, ये पीछे जो बुक्स चलती थी अपने राजस्थान वाली उनकी बात कर रहा हूँ। तो कक्षा छः की जो सामाजिक विज्ञान की किताब थी उसमें छठे पाठ पाठ से ये प्रश्न उठा था और इसका प्रूफ भी आपके सामने देखिए, छठे पाठ का ये आपका है और पेज नंबर पेज नंबर जो है पृष्ठ संख्या तियालीस है, इसके ऊपर आपको मिलेगा, आप जा कर के देख सकते हैं कि चीन में बहने वाली यांगटीसी नदी एशिया की सबसे लंबी नदी है। देखिए बिल्कुल यहाँ से बिल्कुल ऐसे का ऐसा उठाया हुआ प्रश्न है। चलिए दूसरा प्रश्न भी दिखा देता हूँ आपको। किलीमंजारो पर्वत किस देश में अवस्थित है? ये जो प्रश्न उठा ये कक्षा छः की सामाजिक विज्ञान की पुस्तक से फिर से जो है आपका छठा जो पाठ है उसी से उठा, महाद्वीप और महासागर से, पृष्ठ संख्या चौवालीस से उठ गया। देखिए सीधा सीधा तंजानिया में किलीमंजारो पर्वत, केन्या से केन्या पर्वत प्रमुख ज्वालामुखी क्षेत्र है। ये बिल्कुल सीधा का सीधा प्रश्न यहाँ से भी साथियों उठ करके आ गया, ठीक है। तंजानिया, यहाँ से बिल्कुल अपन आराम से बता सकते हैं इन प्रश्नों के उत्तर भी। इसके बाद तीसरे प्रश्न की बात करूं तो रावी नदी का प्राचीन नाम क्या साथियों? छठे पाठ से फिर से, ठीक है, सॉरी कक्षा छः की बुक से पाठ नंबर सत्रह से वैदिक सभ्यता और संस्कृति से यह आपका प्रश्न उठा था और पृष्ठ संख्या थी पुस्तक की एक सौ सत्ताईस, ठीक है। और ये देखिए आप इस प्रकार से यहाँ पे परुष्णी और रावी, रावी का प्राचीन नाम क्या था? परुष्णी, और ऑप्शन में बिल्कुल ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे सही होगा, ठीक है। यानी कि राजस्थान बोर्ड की जो बुक्स थी, जो भी बोर्ड की बुक चलती हैं, जिस समय एग्जाम होता है उसी से प्रश्न उठते हैं। अभी एनसीईआरटी वाली चल रही है राजस्थान में, तो उन बुक से प्रश्न उठेंगे साथियों, निश्चित तौर पे उठेंगे। इसलिए मैं आपको बोलना चाहूँगा एसएसटी वाले बच्चों को कि आप तैयारी कीजिए, उन्हीं बुक से आपको डेफिनेट सिलेक्शन मिलेगा। और चौथा प्रश्न आप देख सकते हैं कि स्रोत में प्राचीन भारत के सोलह महाजनपदों का उल्लेख है। कक्षा छः की पुस्तक है, उसमें से अठारहवां जो पाठ है महाजनपदकालीन भारत, उसमें पृष्ठ संख्या एक सौ उनतीस पर आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। सोलह महाजनपदों की सर्वप्रथम जानकारी बौद्ध ग्रंथ अंगुत्तर निकाय में मिलती है। तो अंगुत्तर यहाँ पे देखिए, अंगुत्तर निकाय, बिल्कुल सीधा सीधा उत्तर, बिल्कुल सीधे सीधे प्रश्न उठाए गए हैं। इसके बाद बात करें, देखिए ये यूनिट नंबर छः जो है पृथ्वी के प्रमुख घटक अभी आपके रीट के सिलेबस में, इसका मैटर तैयार किया गया सर के द्वारा, सुशील कुमार जी मीणा के द्वारा, created by Sushil, selected second grade and third grade teacher. अभी ये पुराने बनाए हुए हैं इसलिए फर्स्ट ग्रेड यहाँ पे लिखा हुआ नहीं है, अभी वो फर्स्ट ग्रेड में भी हो गए हैं। तो रीट में आपको अच्छे अंक प्राप्त करने हैं तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना है, इनके द्वारा जो बनाई गई आपकी मैटर है वो आपको इनकी एक वेबसाइट है राजस्थान एग्जाम्स डॉट कॉम पे, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ जा कर के आप उन नोट्स को देख सकते हो जो कि बिल्कुल लेटेस्ट पैटर्न पर बनाए गए हैं, ठीक है साथियों। पांचवा अपना प्रश्न था मत्स्य जनपद की राजधानी कौन सी थी। अब देखिए साथियों यहाँ पे जो आ, कौन सी पुस्तक से आए, कक्षा छः की पुस्तक से आया, अठारह का पाठ था महाजनपदकालीन भारत में, पृष्ठ संख्या 130 से उठ गया। देखिए एक ही पाठ से दो दो प्रश्न उठ रहे हैं सीधे सीधे, तो कहीं से और पढ़ने की आवश्यकता ही नहीं है। ये ये देखिए यहाँ पे प्रश्न क्या था, मत्स्य जनपद की राजधानी कौन सी थी। यहाँ पे राजधानी है और यहाँ महाजनपद का नाम, तो मत्स्य आपको देखिए मत्स्य की क्या थी, विराटनगर। मत्स्य की साथियों क्या थी, विराटनगर, तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। यानी कि यहाँ से बिल्कुल सीधे सीधे प्रश्न उठने वाले हैं। देखिए छठा प्रश्न है, सूरसेन जनपद की राजधानी थी, तो कक्षा छः की सामाजिक विज्ञान की पुस्तक से अट्ठारह के पाठ से फिर से देखिए ये तीसरा प्रश्न आ रहा है इसी पाठ से, महाजनपदकालीन भारत, पृष्ठ संख्या एक सौ तीस से सूरसेन जनपद की राजधानी पूछ ली सीधी सीधी, यहीं से एक तो ये हो गया, दूसरा प्रश्न ये मथुरा वाला, ठीक है, ये वाला आ गया, सीधे सीधे प्रश्न साथियों। इसके बाद देखिए आप, मेगस्थनीज किसका राजदूत था? सिकंदर का था, बिंदुसार का था, विल्सन का था, सेल्यूकस का था। कक्षा छः की पुस्तक से उठाया गया प्रश्न और चैप्टर का नाम था मौर्य एवं गुप्तकालीन भारत, चैप्टर नंबर उन्नीस था, प्रश्न संख्या 136। और प्रश्न देखिए आपको दिखा भी देता हूँ, आप जाके चंद्रगुप्त मौर्य को सर्च करेंगे तो सेल्यूकस ने मेगस्थनीज को चंद्रगुप्त के दरबार में अपना राजदूत बनाकर भेजा था, भेजा, जो मगध की राजधानी पाटलिपुत्र में कई वर्षों तक रहा। ठीक है साथियों, तो इतने ही शानदार तरीके से एक प्रकार से ये सारे के सारे प्रश्न बिल्कुल एक ही जगह से उठे हैं और यहाँ से सेल्यूकस जो उत्तर हो जाएगा आपका। वैसे तो सारे के सारे प्रश्न देखिए छठी क्लास से आठ प्रश्न आए थे और किस प्रकार से एक ही चैप्टर से दो दो तीन तीन प्रश्न उठ करके आए। तो इस हिसाब से आप तैयारी अगर करेंगे, देखिए दूसरा प्रश्न इस चैप्टर से कि कौन चंद्रगुप्त द्वितीय का राज्य राज्यसभा में एक नवरत्न नहीं था। ठीक है, कक्षा छः की सामाजिक विज्ञान की पुस्तक से उन्नीसवें पाठ से फिर से प्रश्न संख्या 140 पर दे रखा है और इसका उत्तर देखिए क्या हो जाएगा। नौ नवरत्न यहाँ पे दे रखे हैं, जो नहीं था, ठीक है, उसको आपको ठीक करना है। सीधी सी चीज़ है, बिल्कुल सीधे सीधे प्रश्न, सारे के सारे प्रश्न जो हैं वो आपके यहीं से साथी उठे हुए हैं। अब अगर बात करें सातवीं क्लास की, तो सातवीं क्लास में भी जो है देख सकते हैं आप लोग, खेजड़ली आंदोलन में अपने जीवन का बलिदान किसने दिया, तो ये कक्षा सात की पुस्तक से पाँच का जो पाठ था उससे आया, पृष्ठ संख्या अड़तालीस पे यहाँ पे आपका बिल्कुल अमृता देवी विश्नोई के नेतृत्व में 1730 में तीन सौ तिरसठ स्त्री पुरुषों ने वनों को बचाने के लिए वृक्षों से लिपट कर अपना बलिदान दिया था। साथियों बहुत ही शानदार कलेक्शन सर ने किया है और ऐसा ही मैटर, इसी प्रकार का इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट मैटर उन्होंने अपनी जो उनकी वेबसाइट है राजस्थान एग्जाम्स डॉट कॉम उसके ऊपर अवेलेबल करवा रखा है। आप वहाँ पे जा कर के उसको ख़रीद भी सकते हैं और नौवीं जो यूनिट है वो बिल्कुल फ्री में भी अवेलेबल, उसका आप फ्री में ले सकते हैं। ठीक है, और बहुत शानदार पढ़ाते भी हैं। वैसे यूट्यूब पर अभी वो आए नहीं हैं, आने की सोच रहे हैं बहुत जल्दी, तो आप लोग जितना ज़्यादा उनको सपोर्ट करोगे, इस वीडियो को जितना ज़्यादा लोगों तक फैलाओगे, उतनी ही जल्दी वो आपको देखने को मिल सकते हैं, क्योंकि सपोर्ट की बहुत ज़्यादा आवश्यकता होती है, आपको पता है सब लोगों को। तो देखिए सीधा सा प्रश्न, नौवां प्रश्न सीधा कक्षा नौ सात की पुस्तक से उठ गया। इसी प्रकार दसवां प्रश्न अगर देखें तो वो भी कक्षा सात के सत्रहवें चैप्टर से बृहत्तर भारत से उठा और प्रश्न संख्या थी एक सौ चौंतीस। दसवां प्रश्न क्या था, पेगन वंश का आनंद मंदिर कहाँ स्थित है? तो साथियों सीधा लिखा हुआ ब्रह्मा में सर्वोत्तम मंदिर पेगम का आनंद मंदिर है और ऑप्शन नंबर ब्रह्मा यानी म्यांमार ब्रह्मा यहाँ पे ऑप्शन हो जाएगा ब्रह्मा, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। ठीक है साथियों, चलिए ग्यारहवां प्रश्न था अपना, तराइन का प्रथम युद्ध जो ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में हुआ किसने जीता था? सीधा सा सातवीं क्लास से उठा प्रश्न, उन्नीसवां पाठ था, प्रश्न संख्या थी एक सौ चौवालीस और यहाँ पे उत्तर देखिए, तराइन के प्रथम युद्ध में गोरी बुरी तरह पराजित हुआ और भागा, तो यही पूछा था। यहाँ पे मोहम्मद गोरी किसने जीता था? तो पृथ्वीराज चौहान ने ये युद्ध जीता था। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे कौन हो जाएगा? दूसरा ऑप्शन, तीसरा ऑप्शन यहाँ पे हो जाएगा। ठीक है साथियों, तो बहुत ही यूनिक प्रश्न और आसान सीधे सीधे प्रश्न उठे हुए प्रश्न थे। इसके बाद बात करें अपने नेक्स्ट प्रश्न की, विष्णु के भक्त कहलाते थे, तो ये भी सातवीं क्लास की पुस्तक से उठा, बाईसवें पाठ से उठा प्रश्न, प्रश्न संख्या एक सौ चौहत्तर पर था और इसका उत्तर देखिए सीधा सा, कुछ विष्णु भक्त थे, इन्हें अलवार कहा जाता था, अलवार कहा जाता था। बहुत ही बढ़िया सा प्रश्न सीधा सीधा उठ करके आया। तो साथियों बहुत ही शानदार जो तरीके से चीज़ें प्रस्तुत की जाती हैं राजस्थान बोर्ड्स की बुक्स में। तो जो अपने अभी बुक्स चल रही हैं उनके ऊपर आपको पकड़ बनानी है, उन्हीं के ऊपर आपको मेहनत करनी है। मेरे हिसाब से बहुत अच्छे नंबर आप लोग लेकर के आ सकते हो। इसके अलावा बात करें तेरहवां प्रश्न, संत मीराबाई के पति का नाम क्या था? तो कक्षा सात की ये पुस्तक से उठा, सामाजिक विज्ञान की पुस्तक से। अध्याय था बाईस, भक्ति व सूफी आंदोलन, और पृष्ठ संख्या थी एक सौ अठहत्तर। ठीक है, यहाँ से सीधा सीधा उठ के आए, महाराणा सांगा के बड़े बेटे भोजराज से हुआ किसका विवाह? जो मीराबाई थी इनका विवाह, और इनके पति का नाम यहाँ पे पूछा गया था। सीधा सा प्रश्न था, कक्षा सात की पुस्तक से उठा था। इसके अलावा चौदह नंबर का प्रश्न था अपना, राजस्थान का कौन सा नृत्य दो हज़ार दस में यूनेस्को की अमूर्त सांस्कृतिक धरोहर सूची में सम्मिलित किया गया? कक्षा सात, सात की पुस्तक से तेईसवें पाठ से पृष्ठ संख्या एक सौ इक्यानवे से लिया गया। और कालबेलिया जो नृत्य इसके लिए लिखा है कि हाल ही में इस नृत्य को यूनेस्को द्वारा सूचीबद्ध किया गया है। ठीक है, तो सीधा सीधा उत्तर ऑप्शन बी आपका यहाँ पे हो जाएगा। इसके बाद अगर बात करें, ये साथियों चौदह प्रश्न जो है वो कक्षा छः और सात से आए थे रीट 2018 में। कक्षा आठ से भी प्रश्न आए थे, पंद्रह प्रश्न, पंद्रह सोलह प्रश्न मैंने आपको दिखाया अभी। ठीक है, इन सभी प्रश्नों को मैं आपको बताऊंगा, पूरे के पूरे पचास प्रश्न आपको दिखाऊंगा। हो सकता है एक आधा न मिले, उनचास पचास प्रश्न आपको पूरे पूरे दिखाऊंगा कि देखिए यहाँ से उठ करके सारे के सारे प्रश्न आ गए। तो साथियों चाहे आप साइंस से हैं चाहे आप एसएसटी से हैं, आपको जो है ज़्यादा फोकस किस पे करना है, राजस्थान बोर्ड में जो अभी बुक चल रही हैं उनके ऊपर, यानी कि अभी एनसीईआरटी चल रही है तो एनसीईआरटी के ऊपर फोकस करना है आपको। एसएसटी वालों के लिए ख़ास तौर पे बोलना चाहूँगा। बाकी अगर आप पुरानी जो राजस्थान बोर्ड्स की बुक्स हैं उनको भी करते हो कोई दिक्कत नहीं है, थोड़ा बहुत फैक्ट में डिफरेंट डिफरेंस आ जाता है। लेकिन साइंस वालों के लिए तो यही बोलना चाहूँगा कि जो पुरानी बुक्स थी राजस्थान बोर्ड वाली वो ज़्यादा बेटर हैं, क्योंकि एनसीईआरटी में फैक्ट्स जो हैं वो कम है थोड़े से, उसमें क्रियाकलाप ज़्यादा दे रखे हैं, ठीक है। तो साइंस के लिए तो पुरानी वाली ज़्यादा बेटर है राजस्थान वाली, लेकिन अभी वाली भी आप कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, उसमें भी बढ़िया सामान दे रखा है एकदम। और एसएसटी के लिए आप जो अभी चल रही हैं उन बुक्स को करिए, क्योंकि देखिए बीएससीआर अजमेर ही पेपर बनाएगा और अजमेर अगर पेपर बनाएगा तो जाहिर सी बात है अपने सिलेबस में से ही बनाएगा, तो इन्हीं बुक्स में से आपको दोबारा से मैटर देखने को मिलेगा। देखिए साथियों, बड़ी बड़ी कोचिंग्स धरी की धरी रह गई थी इस चीज़ में, सारा का सारा मैटर पचास के पचास प्रश्न उठ जाते हैं। अगर सेल्फ स्टडी जो करेगा, मेहनत करेगा लगातार, उसको कोई पकड़ नहीं सकता। देखिए कोचिंग्स में अगर बात करें अपन कोचिंग्स कोचिंग्स के बारे में, तो ये जो महाद्वीप और महासागर वाला जो टॉपिक है, आपकी छठी क्लास की किताब में कितना बड़ा टॉपिक होगा ये, बिल्कुल छोटा सा टॉपिक है, बिल्कुल छोटा सा पार्ट है, दो तीन पेज का पार्ट है। और वहाँ पे आपको किस प्रकार से महाद्वीप और महासागर करवाए जाते हैं आपको पता है, तीन तीन चार चार दिन लगा देते हैं एक ही एक प्रकार से आपके पूरे महाद्वीप को करवाने में पाँच छः दिन लगा देते हैं, फिर महासागर करवाएंगे तो पंद्रह बीस दिन लगा देते हैं इसी टॉपिक में, और प्रश्न उठते हैं वहाँ से इस प्रकार के। फिर तो आपको प्रश्न यही देखने को इसी प्रकार के मिलेंगे, तो आपको बोर्ड की बुक्स पे ज़्यादा ध्यान दे, देना चाहिए। इसके अलावा सर ने अभी जो जैसे एनसीईआरटी सिलेबस लागू हो रखा है अपने राजस्थान में, तो अपनी उन्होंने वेबसाइट पे राजस्थान एग्ज़ाम्स डॉट कॉम पर उन्होंने ये मैटर अवेलेबल करवाया है। यूनिट वाइज उन्होंने नोट्स तैयार किए हैं एनसीईआरटी बेस पर, एनसीईआरटी बेस पर उन्होंने नोट्स तैयार कर लिए हैं, क्योंकि वही अभी अपने राजस्थान बोर्ड में चल रही हैं। तो नोट्स उन्होंने तैयार किए हैं, वो भी यूनिट वाइज किए हैं, यूनिट एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ इस प्रकार से। तो नौवीं यूनिट बिल्कुल फ्री में अवेलेबल है, आप इस वेबसाइट पर जा कर के आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिलेगा, एक बार चेक कर सकते हैं। अगर आपको मैटर पसंद आए तो आप यूनिट एक दो तीन चार ये खरीद भी सकते हैं। पूरी यूनिट सभी अवेलेबल नहीं है, लेकिन जल्द ही वो करवाएंगे आपको, और वो यूट्यूब पर आने की सोच रहे हैं, लेकिन आप लोगों का सपोर्ट जो वो चाहिएगा, तो बिल्कुल सपोर्ट करें इस वीडियो को, जितना ज़्यादा हो सके शेयर करें। जो कक्षा आठ का जो मैटर आगे आया हुआ है जो एसएसटी वालों का, वो भी मैं लेकर के आऊँगा, आपको दिखाऊंगा कि देखिए बोर्ड की बुक से कहाँ से कितने शानदार प्रश्न उठते हैं। ठीक है साथियों, तो इस वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके शेयर कर दीजिएगा। इस चैनल पर नए हो आप तो इसको सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक ज़रूर करें हमारी मेहनत के लिए। मिलेंगे साथियों आपको अगले वीडियो में और भी शानदार मैटर के साथ। और साथियों एक बात आपको बोलना चाहूँगा कि अगर आप नोट्स नहीं खरीदना चाहते कोई बात नहीं है, आप जो एनसीईआरटी की बुक्स अभी चल रही हैं, माध्यमिक शिक्षा बोर्ड का जो अभी का सिलेबस है उसकी बुक्स आप लेकर के आइए, उन बुक्स को आप पढ़िए, उन्हीं में से ये तैयार किया गया। अगर आप खुद भी पढ़ लेते हैं कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर आपके पास समय नहीं है कि कौन सा चैप्टर मेरे को पढ़ना है, कौन सा छोड़ना है, कौन सा टॉपिक पढ़ना है, कौन सा छोड़ना है, इन सब चीज़ों से बचने के लिए आप नोट्स ले सकते हैं। बाकी आप खुद पढ़ेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा, बहुत अच्छी तैयारी आप लोग कर सकते हो, डेफिनेटली सिलेक्शन होगा और 50 के 50 नंबर आप उठा सकते हो एसएसटी में। सीधे के सीधे वहाँ से प्रश्न आने की पूरी पूरी संभावना। और साथियों हमेशा बोर्ड ऐसा ही करता है, अपनी पुस्तकों से ही प्रश्न देता है। और साइंस में भी ऐसा ही हुआ था पिछली बार, तेरह चौदह प्रश्न बीस में से तेरह चौदह प्रश्न कक्षा छः से लेके दस तक की बुक्स में से मिल गए थे। ठीक है, इसके अलावा थोड़े बहुत अपन गाइड्स भी पढ़ते हैं तो उसमें से आ गए, यानी कि पूरे के पूरे प्रश्न अपने को मिलते हैं। ठीक है साथियों, तो मिलेंगे अपन अगले वीडियो में और थोड़ी डिटेल्स के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।